ayo अगर आपको D gets आप करना है तो तीन चीज़ें आपको नश्य द रूप से पता होनी चाहिए हैं वो क्या है कि बारे में मैं आपको पतांँगा एक तो मेरे पीछे है और एक सब अंतमे में आपको बताऊंगा इसलिए पूरा की पूरा आप लेक्चर जरूर देखें इसमें मैं आपको ये भी बताने वाला हूं कि कट ओफ कितनी रहती है हिंदी की कट ओफ कितनी रहती है मैज की कट ओफ कितनी रहती है उससे आप पंदाजा लगा सकते हो को आपको तैयारी किस लेबल की कर लिए तो आइए शुरुवात करते हैं सबसे पहले आपको डी ट्रपर एसवी के बारे में क्या याद होना चाहिए डी ट्रपर एसवी जो है वह नेगिटिव मार्किंग करता है यह बात आपको ध्यान रखना यहां पर नेगिटिव मार्किंग होती है है नगेटिव मार्किंग का मतलब सीधा सीधा है कि अगर आपको इक कुष्टेν गलत किया तो आपका एक बंटे पैनल्टी की रूप में दिया जाता है यह किसी भी पेपर को टिपीकल बना देता है और जहां जहां नेगटिब मार्किंग होती है वहां पर साट परसेंट आप सोच लेजिए अगर आप इतना कर लेते हैं तो आपका सेलेक्शन हो जाता है दूसरा डीटे पलस्वी का बहुत खतरनाक जो काम है वह यह है कि यह दो घंटे में 200 प्रश्णों को आपसे कहता है यह सौल कर लो दो घंटों में टीक है टू आर्स में 200 समझ रहां 120 मिनिट में 200 वर्श्ण तो उस समय पर जब आप एक्जाम दे रहे होते हैं तो आपको कितनी कैलिकुलेटेट आपको टाइम की कोश्ट करी तो साइद आप 200 प्रशनों तक पहुंची नहीं पाओगे आप पढ़ी नहीं पाओगे 120 वर्ट में तो इस पर आपको बिसेश रूप से ध्यान देना चाहिए अच्छी तरह से आगे चलते हैं अगला दूसरा क्या है कि यहां पर मिनीमम क्वालिफाइंग मा थर्टी परसेंट हैं यह बात आपको याद रहनी चाहिए तो यह इस पेपर को और भी ज्यादा टिपीकल बना देता है पहला नेगटिव मार्किंग और दूसरा मिनीमम क्वालिफिकेशन इसका मतलब है कि आप इस पेपर में कुछ भी नहीं छोड़ सकते हैं आप ऐसा नह है नेगटिव मार्किंग का यह दो चीज है तीसरी चीज जो आपको यह पता होने चाहिए कि कट ओफ कितनी रहती है कट ओफ तो कट ओफ देख लो में देखो कट ओफ कितनी है 120 यानि 50% के आसपास यहां पर कट ओफ रही थी 50% समय रहें इसका मतलब में आपको यही बता र इसके बाद देखिए यहां पर टीजीटी यारी यहां पर नुचल सांज मेल की मेल की और कम गई है 51% के आसपास यहां पर कट ओफ गई है ठीक है इतना इसके अलावा क्या है कि टीजीटी इंग्लिस जो फीमेल है ना उसकी कट ओफ देखिए 104 यानि 50% के आसपास अगर अगर आप इंग्लिस मेल यानि आप आप कहोगे सर इसकी किसी की ज्यादा किसी की कम क्यों गई वह इसलिए क्यों कहां पर बेकेंसी ज्यादा थी कभी कम थी उसके उसका भी इंपक्ट पड़ता है यह आप देहार रहा है अगर आपने 60% पेपर कर दिया तो फिर समझ लोग एक्टी टू चालीस परसेंट ठीक है पंजाबी में देखो फोटी परसेंट पंजाबी में में देखो इतनी और सोशल साइंस फीमेल में देखें तो 120 यानि 60 परसेंट वही कम जगें थी इसलिए ज्यादा होगी बना इसमें भी वही लगवा लगवा 110 के आसपास कट आप पर हिंदी के को 115 का कुछ भी अगर आप पता है की सी सी से फिर तो आपकार सेलेक्षिन पता है कम में भी हो सकता थका कंप्ड़ी ससाथं तरह से तैयारी करें त्यारी कि वहें इतने मैं ने आपको यहां पर बता दिया कि किस प्रकार से तयारी करना है अगर आपको कोई और भी इंफॉर्मेशन चाहिए तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर बता दें जो भी आप चाहें तो आपको वहां पर मिलेगा और रिलेटर में आपको वीडियो भी दूँगा और अगर आप मुझे पढ़ना चाहते हैं तो आप मुझे जुड़ी सकते हैं चलिए तो बबाएश टेक केर सब लोगो प्रध्यान रखें जाहन जाभार झाँ झाँ झाँ